khojhariyanaki देखने वाले सारे दर्शक सचिन की प्यार भरी राम राम और नमस्ते भाई। मैं आपका अपना पत्रकार सचिन कुमार स्वागत करता हूं जी आप सबका आपके अपने चैनल khojhariana पे। लगातार तो आप बात करना रहे हैं भाई, कल भाजपा ने पहले लिस्ट जारी करी अपने प्रत्याशियों की, अपने उम्मीदवारों की, सड़सठ विधानसभाएं के अलग अलग तेईस विधानसभा रह गई हैं, लेकिन उसमें बहुत सारे नाम चेंज हो गए थे। वह चीज़ भी आपने उसके ऊपर भी डिस्कशन कराया कि कई विधायका पत्ता कट गया और वो पत्ता कटने के बाद कई जो है भाजपा के बड़े दिग्गज नेता भाजपा छोड़ चुके हैं। उस चीज़ के बारे में आपने बातचीत करी, लेकिन बातचीत करांगे आप लोकसभा चुनाव की। लोकसभा चुनाव की क्यों करांगे? क्योंकि जो भिवानी महेंद्रगढ़ लोकसभा चुनाव था उसके अंदर choudharydharmbirsingh जो कि भाजपा के प्रत्याशी थे उसको जिताने का काम किया था अहीरवाल बेल्ट में, और अहीरवाल बेल्ट के जो राजा हैं वह कुआं भाई राव इंद्रजीत। लेकिन अहीरवाल बेल्ट के जो राजा राव इंद्रजीत हैं उनने भाजपा के ऊपर दबाव बनाया था, टिकट मांगी थी अपनी करीबिया खातर, अपने नज़दीकियां खातर, लेकिन बीजेपी ने वह जो रिक्वेस्ट थी, वो जो दबाव था वो दरकिनार करते हुए उनकी बेटी को टिकट देकर, आरती राव को टिकट देकर, बाकी जो भी अहीरवाल सीट थी उनके ऊपर अलग-अलग और कोई प्रत्याशी उतार दिए हैं। अब बात करें आप अगर भाजपा की, तो अहीरवाल बेल्ट में जो भी पार्टी लीड करे है, उड़ा जो बहुमत में रहे है, वह पार्टी सत्ता में देखने मिले है। जिस तरह की दो हज़ार पाँच ते नौ और नौ ते चौदह अहीरवाल बेल्ट में जो है मैक्सिमम सीटें जीती थी हुड्डा कांग्रेस ने, तो हुड्डा कांग्रेस सत्ता में थी। और दो हज़ार चौदह तक चौबीस तक, यानी कि चौदह से उन्नीस और उन्नीस से चौबीस तक जो है उड़ा लीड करया भाजपा ने, तो दस साल भारतीय जनता पार्टी का राज रहा है। राव इंद्रजीत पहले कांग्रेस में थे, अब भारतीय जनता पार्टी में है, तो यो भी एक इफेक्ट डाला है कि राव इंद्रजीत जिस साइड हो हैं उस पार्टी का पलड़ा भी भारी रहा है। लेकिन बड़े-बड़े नाम जो है छोड़ दिए गए, जिस तरह की महेंद्रगढ़ की सीट जड़ते पंडित रामविलास शर्मा जी लड़िया करे हैं, उस सीट का अब तक जो है डिक्लेरेशन नहीं हुआ है। और तो बड़े-बड़े नेता इंतज़ार करना रहे हैं कि हमारे नाम आओगे, हमने चुनाव लड़ाया जाएगा, लेकिन अब तक वह लिस्ट जारी नहीं हुई है। आप इनमें इंतज़ार है किस किस और नेता का, बड़े दिग्गज नेता का पत्ता कर सके है। बात करा अगर अहीरवाल बेल्ट की, तो किस किस ने मौका मिला है वह बात कर लेंगे, क्योंकि अहीरवाल बेल्ट में राव इंद्रजीत राजा माना जाए है, लोग पूज्य हैं भाई, और उस राजा की तौहीन भाजपा किस तरह किस तरह करे उसके ऊपर बात करा। अटेली विधानसभा जो कि अहीरवाल बेल्ट की है, उड़ तक कुमारी आरती सिंह राव यानी कि राव इंद्रजीत जी की बेटी को टिकट मिली है। वो चाहते थे कि मेरी बेटी को मैं जो लॉन्च कर दूँ भाई, आ, मतलब अपनी बेटी को जो है लॉन्च कर दूँ चुनाव में, और वह चीज़ तो भाजपा ने मान ली है उनकी, और आरती राव को टिकट मिल गई है अटेली विधानसभा की। अगली बात करा अगर न्यांगल चौधरी की, तो डॉक्टर अभय सिंह यादव को मौका मिला है, जहां राव इंद्रजीत दूसरा चेहरा दूसरा नाम चाहते थे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने डॉक्टर अभय सिंह यादव को ऊपर विश्वास जताया है और उनको चुनाव में उतारे हैं। तीसरी बात करा अगर आप ही कोसली, श्री अनिल दाहिना, वहाँ भी जो है कोसली के अंदर भी राव इंद्रजीत अपने करीबी को टिकट दिलाना चाहते थे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने जो है अनिल दाहिना को मौका दिया है। रेवाड़ी, रेवाड़ी में श्री लक्ष्मण सिंह यादव जी को मौका मिला है, वह सीट बदल दी गई और जो है कौशली और रेवाड़ी की, और लक्ष्मण सिंह यादव को मौका मिल गया भाई। अगली बात करा अगर आप ही बादशाहपुर, तो वहाँ तो राव नरबीर सिंह जो कि कह रहे थे भाई मैं चुनाव जरूर लड़ूंगा, अगर भारतीय जनता पार्टी मैंने मौका दे है तो बहुत अच्छी बात, नहीं तो मैं चाहे निर्दलीय चुनाव लड़ना पड़ो, लेकिन चुनाव जरूर लड़ूंगा। परसों जो है उनकी अमित शाह जी से मीटिंग भी हुई, भेंट भी हुई, बातचीत मुलाकात भी हुई, और कल जब लिस्ट आई तो उसमें आपने देखा कि भाई जो है राव नरबीर सिंह का नाम बादशाहपुर विधानसभा से आ गया है। गुड़गांव, गुड़गांव में मुकेश शर्मा जी को मौका मिला है और सोना जो है वहाँ पर तेजपाल तंवर जी को मौका मिला है। तो ये सारी वो टिकटें थी, वो सीटें थी जहाँ पर राव इंद्रजीत का भाई सिक्का चालिया कर है, और तकरीबन तकरीबन दस से ग्यारह टिकटें राव इंद्रजीत ने मांगी थी कि भाई मैं बांटूंगा, लेकिन उनकी बात को भाजपा दरकिनार कर रही है और अन्य लोगों को जो है भाई मौका मिला है, आरती राव को छोड़कर और कोई भी नाम ऐसा नहीं था जिसकी पैरवी राव इंद्रजीत जी ने करी हो और उसको मौका मिला हो, भारतीय जनता पार्टी ने उसे टिकट दी हो। अब ये जो चीज़ है कि राव इंद्रजीत का कहना न मानना भारतीय जनता पार्टी को कितना नुकसान और कितना फ़ायदा देगा, ये तो भविष्य गर्म है, लेकिन बहुत जल्द इसके भी जो है रुझान आने शुरू हो जाएंगे। आज जैसे ही दूसरी लिस्ट जारी होगी वैसे आप इन पता चल जाएगा कितने नेता पार्टी छोड़ रहे हैं, कितने पार्टी में रहे हैं, किसकी टिकट बदली जाएंगी, कौन नाम चेहरे बदले जाएंगे, सारी चीज़ होंगी। लेकिन क्या राव इंद्रजीत इस चीज़ की बगावत करेंगे कि भाई उनको टिकट नहीं दी गई, क्या वो खेल बदल सके हैं? क्योंकि उनकी बेटी को भी जो है वो टिकट मिल रही है अटेली विधानसभा से, लेकिन क्या एक टिकट लेकर राव इंद्रजीत घर शांति से बैठ जाएंगे या फिर और टिकटा की मांग करेंगे जो बाकी बची हुई टिकटें हैं उनमें से। रामबिलास शर्मा जी का मौका नहीं मिला है। choudharydharmbirsingh अपने बेटे के लिए कोशिश कर रहे थे कि भाई मैं अपने बेटे मोहित चौधरी को जो है वो मैदान में उतारूं, लेकिन उनको भी मौका नहीं मिला। तो राव इंद्रजीत, रामबिलास शर्मा, choudharydharmbirsingh जो है ये तिकड़ी और ये त्रिमूर्ति क्या कुछ खेल रच सका भाई हरियाणा के अंदर, या देखने वाली बात होगी। तब तक के लिए अपने राय कमेंट बॉक्स में दर दियो, वीडियो ने शेयर कर दियो, चैनल सब्सक्राइब कर दियो। सारे दर्शकों चाचे ताइयान भान भाईन मामा ने कैमरा पर्सन कविता शर्मा के साथ सचिन कुमार, राम राम।